बच्चों welcome to video lecture number two of day five. Day five का ये सेकेंड वीडियो लेक्चर है। इसमें क्वेश्चन हमारे पास क्या है, find the value of c. C का वैल्यू निकालो such that the line joining the point this and this become tangent to the curve. बोल रहा है क्या कि इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन करने वाला जो लाइन है इस कर्व पे टेंजेंट बन जाए, तो फिर सी का वैल्यू निकालो। तो क्या करेंगे, हमारे पास पहले पॉइंट को हमने ए मान लिया, क्या है ज़ीरो कॉमा थ्री, और दूसरे पॉइंट को हमने बी मान लिया, क्या है ये फाइव कॉमा माइनस टू। तो equation of line A B क्या होगा, टू पॉइंट फॉर्म से लाइन ए बी लाइन का इक्वेशन क्या हो जाएगा, वाई माइनस थ्री, ठीक है, is equals to three plus two upon zero minus five और एक्स हो जाएगा। तो यहाँ से हमें क्या मिला, y minus three is equals to minus x. तो यहाँ से हमें क्या मिला, x plus y minus three is equals to zero. ये हमारे पास लाइन का इक्वेशन हो गया। अब ये लाइन क्या होना चाहिए, इस कर्व पे टेंजेंट होना चाहिए। तो फिर हमें क्या करना है, सी पॉइंट का वैल्यू निकालना है। तो ये लाइन इस कर्व पर टेंजेंट है, इसका मतलब ये लाइन इस कर्व को एक पॉइंट पर टच करेगा, और अगर ये लाइन इस कर्व को एक पॉइंट पर टच करेगा तो फिर क्या होगा, अभी तुम देखो क्या होगा। पहले तुम एक काम करो, इस लाइन और इस कर्व को तुम साइमल्टेनियसली सॉल्व करो। तो यहाँ से हमें y का वैल्यू क्या मिलेगा, थ्री माइनस एक्स। तो जब तुम ये y का वैल्यू इस कर्व पे डालोगे ना, तो हमें एक क्वाड्रेटिक मिल जाएगा। उस क्वाड्रेटिक का जो डिस्क्रिमिनेंट होगा वो ज़ीरो होना चाहिए। अगर मान लो कि एक लाइन एक कर्व ऐसे आ गया हमारे पास और एक लाइन ऐसे होगा, अगर ये टेंजेंट नहीं होगा तब तो दो दो पॉइंट आ जाएगा ना, इसका मतलब दो रूट मिलेंगे, और दो रूट मिल नहीं सकता because line तो टेंजेंट है, तो इसका मतलब एक रूट मिलेगा क्वाड्रेटिक का। क्वाड्रेटिक का एक रूट मिलेगा, इसका मतलब क्या होगा, रिपीटेड रूट होगा, रिपीटेड रूट होगा तो डिस्क्रिमिनेंट जीरो होगा। तो बस यही इसमें कंसेप्ट था और कुछ था नहीं। इस लाइन को उठा के यहाँ पे डालो, क्या हो जाएगा, y की जगह क्या डालेंगे, थ्री माइनस एक्स, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, c upon x plus one. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, थ्री माइनस एक्स और ये x plus one is equals to c. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, three x plus three minus x square minus x is equals to c. ये two x plus three minus two x, ठीक है, minus x square is equals to c. तो यहाँ से क्या हो गया, x square minus two x plus c minus three is equals to zero. D यहाँ से ज़ीरो होगा, तो डी ज़ीरो होगा तो डी क्या, b square minus four a क्या हमारा वन और सी क्या हमारा c minus three is equals to zero होगा। तो फोर लेके कैंसिल कर दिया तो one minus c minus three zero होगा, तो सी माइनस थ्री का वैल्यू क्या होगा वन, तो यहाँ से सी का वैल्यू फोर आ गया, ठीक है।
सी का वैल्यू फोर आ गया, ये हमें क्या मिला, सी का वैल्यू फोर। अब हमें चाहिए कि किस पॉइंट पर ये जो लाइन है, ये लाइन इस कर्व के किस पॉइंट को कट, किस पॉइंट पर टेंजेंट है, तो कोई बात नहीं, उसके लिए क्या करो, सी का वैल्यू पहले तो कर्व में डालो। सी क्या हमारा कर्व क्या एक्स प्लस वन, सी का वैल्यू क्या four upon x plus one, ठीक है। तो ये हमारा फाइनली कर्व आ गया y is equals to four upon x plus one. अब हमें चाहिए कि पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्या है लाइन और इसका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट क्या है, तो उसके लिए क्या करेंगे, ये जो इक्वेशन है ना जो सी में आ रहा है, कहाँ आ रहा है ये इक्वेशन सी में, ये जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ना, इसमें क्या करो सी का वैल्यू फोर डाल दो, तो क्या हो जाएगा x square minus two x four minus three plus one is equals to zero. देख रहे हो परफेक्ट स्क्वायर बन रहा है ना, इसका मतलब ये एक्स माइनस वन का whole square is equals to zero. तो यहाँ से हमें एक्स की वैल्यू मिल वन मिल गई। अब एक्स की वैल्यू वन मिल गई तो फिर वाई की वैल्यू निकाल लेंगे। वाई क्या हमारा four upon x plus one, तो फोर अपॉन एक्स का वैल्यू वन प्लस वन, तो क्या मिल गया टू। इसका मतलब पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट या वन कॉमा टू। क्लियर है ये बात, ठीक है। अब बच्चों नेक्स्ट टॉपिक में आ जाओ। नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा वो है लेंथ ऑफ टेंजेंट, टेंजेंट का लेंथ, नॉर्मल का length, sub tangent and sub normal. ये होता क्या है, सबसे पहले बात देखो क्या है, मान लो कि ये हमारा वाई एक्सिस है और ये हमारा एक्स एक्सिस है, ठीक है, और ये हमारा कर्व है। हमने पी पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ किया, ठीक है ना, तो पी पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ किया तो एक्स एक्सिस को किस पॉइंट पे कट किया, टी पर, ठीक है, और पी पॉइंट पे नॉर्मल ड्रॉ किया तो ये एक्स एक्सिस को किस पॉइंट पर कट किया, एन पर, ठीक है। अब क्या है कि जो पी टी है, पी टी वो हमारा लेंथ ऑफ टेंजेंट हो जाएगा। पी टी क्या हो जाएगा हमारा, लेंथ ऑफ टेंजेंट, ये टेंजेंट का लेंथ हो जाएगा। और पी एन क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा length of normal, length of normal, ये नॉर्मल का लेंथ हो जाएगा। अब ये जो पी टी है ना हमारा लेंथ ऑफ टेंजेंट, इसका प्रोजेक्शन ले लो एक्स एक्सिस पर, तो प्रोजेक्शन क्या होगा, T N, sorry T M, ये तो टी एम क्या हो जाएगा, यही हो जाएगा हमारा length of sub normal, sub normal नहीं, लेंथ ऑफ सब टेंजेंट। मतलब जो लेंथ ऑफ टेंजेंट है ना उसका प्रोजेक्शन ले लो एक्स एक्सिस पर, तो क्या हो जाएगा लेंथ ऑफ सब टेंजेंट। और ये जो लेंथ ऑफ नॉर्मल है इसका प्रोजेक्शन ले लो एक्स एक्सिस पर, तो क्या होगा एम एन, ये एम एन क्या हो जाएगा length of sub normal, length of sub normal, ये सब नॉर्मल का लेंथ हो जाएगा, ठीक है ना। तो यही है सब टेंजेंट का लेंथ और ये हमारा सब नॉर्मल का लेंथ। ये जो एम एन है ये जो एम एन है ये लेंथ ऑफ सब नॉर्मल हो गया, और ये जो टी एम है ये लेंथ ऑफ सब टेंजेंट हो गया। पी टी क्या हो गया, लेंथ ऑफ टेंजेंट हो गया, और ये पी एन क्या हो गया, लेंथ ऑफ नॉर्मल हो गया, ठीक है। अब तुम्हें ये फॉर्मूला याद रखना है। एक तो बहुत आसान सी बात है, अगर मान लो कि ये फॉर्मूला तुम भूल गए, सबसे पहले बात कि फॉर्मूला याद रखना है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में हमारे पास इतना टाइम नहीं होगा कि हम बड़ा बड़ा कैलकुलेशन करें। फॉर्मूला बिल्कुल याद रखना है तुम्हें कि लेंथ ऑफ टेंजेंट का ये इक्वेशन है, length of normal, length of sub tangent and length of sub normal. अगर सपोज that formula भूल भी गए, मान लो एक बार भूल भी गए, तो अगर तुम्हें ये पता है कि सब टेंजेंट क्या होता है, सब नॉर्मल क्या होता है, लेंथ ऑफ टेंजेंट क्या होता है, लेंथ ऑफ नॉर्मल क्या होता है, तो तुम वहाँ पे डिराइव भी कर सकते हो, बट थोड़ा टाइम लग जाएगा, दो तीन मिनट एक्स्ट्रा टाइम लग जाएगा। हमारे पास पी पॉइंट तो गिवन ही होगा, पी पॉइंट दे के बोलेगा, पी पॉइंट दे के बोलेगा क्या कि लेंथ ऑफ टेंजेंट निकाल लो, तो पी पॉइंट गिवन है तो फंक्शन जो कर्व भी गिवन होगा, तो क्या करोगे, कर्व को डिफ्रेंशिएट करोगे पी पॉइंट पर, तो क्या मिल जाएगा, इस टेंजेंट का स्लोप मिल जाएगा, ठीक है। फिर पॉइंट गिवन है तो पॉइंट स्लोप फॉर्म से टेंजेंट की इक्वेशन निकाल लोगे। फिर तुम्हें ये फाइंड आउट करना है कि वो जो टेंजेंट है वो एक्स एक्सिस को किस पॉइंट पे कट कर रहा है, तो वाई को जीरो डालोगे तो ये हमें टी पॉइंट भी मिल जाएगा। अब टी पॉइंट मिल गया, पी पॉइंट मिल गया, डिस्टेंस फॉर्मूला लगा के पी टी निकाल लोगे, पी टी क्या लेंथ ऑफ नॉर्मल हो जाएगा। फिर तुम क्या करोगे, पी पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे एक्स एक्सिस पर, तो ये बच्चे ये क्या हो जाएगा, ये हमारा के हो जाएगा ना, ये पता है हमें, तो ये हमें एम पॉइंट का कोऑर्डिनेट मिल जाएगा। तो फिर टी से लेके एम का डिस्टेंस फॉर्मूला लगाओगे तो टी एम भी मिल जाएगा। टी एम क्या है, लेंथ ऑफ सब टेंजेंट है। कहने का मतलब तुम निकाल सकते हो, बट ये फॉर्मूला तुम्हें याद रखना है, length of tangent length of normal याद रखना है, क्योंकि हमारे पास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में इतना टाइम नहीं होता है। क्या होता है, रूट अंडर के, के क्या है हमारा, पी पॉइंट क्या हमारा, एच कॉमा के, तो जो पी पॉइंट है ना उसके y coordinate come out root under one plus m square. M क्या हमारा, एम क्या है, इस टेंजेंट का स्लोप, एम क्या हमारा, ये जो टेंजेंट है ना इसका स्लोप, ये फॉर्मूला याद रखना है। ये लेंथ ऑफ नॉर्मल है, length of sub tangent, length of sub normal. एक क्वेश्चन कर लेते हैं इस पर, क्या बोला है, एक सिंपल क्वेश्चन करते हैं, find the length of the tangent for the curve this at point zero, ठीक है। कर्व भी गिवन होगा, पॉइंट भी गिवन होगा। तो हमारे पास क्या है, सबसे पहले कर्व क्या है, कर्व हमारे पास है x cube plus three x square plus four x minus one. तो d y by d x क्या हो जाएगा, d y by d x हो जाएगा three x square plus six x plus four, ये हो जाएगा d y by d x. तो d y by d x तो सबसे पहले तो तुम x is equals to zero पे निकाल लो, वो क्या हो जाएगा, ये ज़ीरो हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। और जब x का वैल्यू ज़ीरो तो y का वैल्यू क्या होगा, x ही का वैल्यू ज़ीरो दे रखा है ना, तो यहाँ x का वैल्यू ज़ीरो डालो तो x is equals to zero implies y is equals to minus one, तो पॉइंट हमारा क्या बन गया, ज़ीरो कॉमा माइनस वन, ये पॉइंट बन गया, ठीक है ना।
अब लेंथ ऑफ टेंजेंट क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है ये, find the length of tangent. Length of tangent formula याद होना चाहिए। लेंथ ऑफ टेंजेंट, टेंजेंट का लेंथ क्या होगा, मॉड के root under one upon one plus M square. K क्या हमारा, किस पॉइंट से हम निकाल रहे हैं, जिस पॉइंट पी पॉइंट क्या हमारा यही हो गया ना, जीरो कॉमा माइनस वन। इस पॉइंट से वाई कोऑर्डिनेट क्या हमारा, minus one, root under one plus one upon M क्या है, एम हमारा स्लोप है ना, किसका, टेंजेंट का। क्या आया, फोर आया, तो four square. Mod of minus one क्या होगा, वन, सिक्सटीन तो क्या हो जाएगा, रूट सेवनटीन बाई फोर, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोल रहे हैं, क्वेश्चन नंबर टू में बोल रहा है prove that for the curve y is equals to this, the length of sub tangent at any point is always constant. क्या बोल रहा है कि हमारे पास कर्व है, जो सब टेंजेंट का लेंथ होगा किसी भी पॉइंट पर हमेशा कांस्टेंट होगा, ये प्रूफ करना है। कैसे करेंगे, सॉल्यूशन। हमारे पास फंक्शन क्या है, y is equals to b e to the power x upon a. Length of sub tangent at any point, इस कर्व के मैं किसी भी कोई भी पॉइंट उठा लूँ इस कर्व पे, और उसके बाद जो सब टेंजेंट का लेंथ होगा वो हमेशा कांस्टेंट होगा। मान लिया हमने उठा लिया लेट द पॉइंट, कोई भी एक रैंडम पॉइंट उठा लिया, लेट द पॉइंट बी, हमने ले लिया x one comma y one, ये पॉइंट ले लिया। तो पहले इसका डेरिवेटिव निकालते हैं, क्या होगा, बी ई पे power x upon a into one upon a, ये क्या हो जाएगा, बी अपॉन ए ई पे पावर एक्स अपॉन ए। अच्छा, तो ये हो गया हमारे पास, ठीक है। अब d y by d x निकालते हैं, किस पर, x one comma y one पे, ये क्या हो जाएगा, बी अपॉन ए ई पे power x one upon a, ठीक है। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, बी ई पे power x one upon a upon b, तो ये तो वाई वन हो जाएगा ना, ये होगा y one upon b. X one y one डालो ना यहाँ पे, तो वाई वन किसके इक्वल होगा, बी ई पे power x one upon a, तो ये मिल गया हमें, ठीक है। Now length of sub tangent निकालते हैं, length of sub tangent, sub tangent का लेंथ क्या होता है, length of sub tangent, length of sub tangent होता है mod of k upon m, mod of k upon m. K क्या हमारा, जिस पॉइंट से हम लोग निकाल रहे हैं ना सब टेंजेंट, उस पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट। तो वाई कोऑर्डिनेट क्या है, किस पॉइंट से निकाल रहे हैं, x one comma y one से ना, वाई कोऑर्डिनेट क्या है, वाई वन, तो ये हो जाएगा वाई वन अपॉन स्लोप क्या है, स्लोप है वाई वन अपॉन बी, यही है ना भाई, स्लोप यही है ना, वाई वन अपॉन बी, तो वाई वन अपॉन बी।
ठीक है, नहीं ये स्लोप नहीं है, यहाँ पे ए है यार, ये जो है ना थोड़ी मिस्टेक हो रही है कैलकुलेशन, यहाँ पे ए है, बी बी कैसे होगा ये, ये वाई वन अपॉन ए है ये, तो यहाँ पे भी ठीक कर देते हैं। ये क्या हो जाएगा, वाई वन अपॉन के क्या है, के हमारा वाई वन अपॉन एम क्या है, वाई वन अपॉन ए, तो ये क्या हो जाएगा मॉड ऑफ ए। तो मॉड ऑफ ए क्या होता है हमारा, कांस्टेंट होता है, which is always constant, which is always constant, जो हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट होता है, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाओ बच्चों, लेंथ ऑफ क्या बोल रहा है, curve, angle between the curve, curve के बीच का एंगल। ये भी फिर वही बात है, दो कर्व के बीच का एंगल, इसका मतलब क्या है, उनके टेंजेंट के बीच का एंगल, यही होता है, ये तो ऑलरेडी पता होगा। और दो टेंजेंट के बीच का एंगल का मतलब कि दो लाइन के बीच का एंगल, दो लाइन के बीच का एंगल का जो एक्यूट एंगल होता है वो ये फॉर्मूला होता है। अगर हमारे पास ये कर्व सी वन है, ठीक है, और ये हमारे पास कर्व सी टू है, इसके पे हमने एक टेंजेंट टी टू ड्रॉ कर लिया, टेंजेंट टी वन ड्रॉ कर लिया, ठीक है, इसके बीच का एंगल चाहिए, इसके बीच का एंगल हमने थीटा लिख लिया, तो ये टेन थीटा हो जाएगा, सॉरी ये हमारा क्या हो जाएगा, टेन थीटा। ये बोल रहा है क्या, नोट देख लो, the angle is defined between two curve if the curve are intersecting. पहली बात की दो कर्व के बीच में एंगल तभी डिफाइंड होगा जब कर्व इंटरसेक्टिंग होगा। This may be ensured by finding their point of intersection और, और ग्राफिकली। ऐसा नहीं कि दो कर्व आपस में इंटरसेक्ट ही नहीं कर रहा, हम टेंजेंट खोजने, ये एंगल बिटवीन द टेंजेंट खोजने लग रहे हैं, ऐसा नहीं होगा। कर्व अगर इंटरसेक्ट ही नहीं करेगा तो फिर कोई टेंजेंट नहीं होगा, कोई फिर टेंजेंट के बीच का एंगल नहीं होगा। ये तो बोल रहा है फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट में क्या बोला है, if the curve intersect at more than one point then the angle between the curve is found, found out with respect to the point of intersection. मतलब अगर एक कर्व एक दो कर्व एक से ज़्यादा पॉइंट पे कट कर रहा है तो फिर हम बोलेंगे कि मान लो कि point A and point B पे कट कर रहा है, ठीक है, दो curve point A and point B पे कट कर रहा है, तो फिर हम बोलेंगे कि पॉइंट ए पर एंगल बिटवीन द कर्व क्या है, मतलब ए पॉइंट पर जो दो टेंजेंट बनेगा ना उसके बीच का एंगल, फिर बी पॉइंट पे जो दो टेंजेंट बनेगा उसके बीच का एंगल, ये बोला जा रहा है। Two curve are said to be orthogonal, दो कर्व ऑर्थोगोनल कब होंगे, if the angle between them at each point of intersection is right angle, that is M one into M two is equals to minus one. अगर दो कर्व दो पॉइंट पर कट कर रहे हैं, ठीक है, और मैंने ये बोला ये कर्व सी वन है, ये कर्व सी टू है, और मैंने बोला कि सी वन और सी टू अगर ऑर्थोगोनल है, इसका मतलब कि ये पॉइंट ए पर जो दोनों कर्व पे जो टेंजेंट होगा आपस में परपेंडिकुलर होगा, और पॉइंट बी पे ये पॉइंट बी है, इस पे जो टेंजेंट होगा ये भी आपस में परपेंडिकुलर होगा। मतलब जितने भी पॉइंट्स पे दो कर्व कट करेंगे ना, अगर उन सभी पॉइंट पे जो tangent between the angle perpendicular होगा तभी जाके हम कर्व को ऑर्थोगोनल बोलेंगे, अदरवाइज नहीं बोलेंगे।
मान लो ए पॉइंट पे आ गया angle between the tangent 90 degree but B पर नहीं आया तो फिर ये कर्व ऑर्थोगोनल नहीं होगा। ठीक है, समझ में आ रही बात? एक क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन में क्या बोल रहा है? क्वेश्चन में बोल रहा है ये सॉल्यूशन क्या है हमारा, find the angle between this curve and this curve, are these two curves orthogonal. बोला कि एंगल निकालो फिर ये चेक करो कि दोनों कर्व ऑर्थोगोनल है। तो यार ये अगर जेईई मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से करोगे तो ये तो बहुत ईजी है। एक तो कर्व हमारा पैराबोला ऐसा है, ठीक है, और एक पैराबोला ऐसा है, तो दो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, एक तो ओरिजिन आ रहा है साफ साफ दिख रहा है, दूसरा पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ये है। ओरिजिन पर दोनों जो टेंजेंट बन रही है आपस में ऑर्थोगोनल है। अब रही बात ये, ये कर्व क्या हमारा x square is equals to four y, और ये कर्व क्या हमारा y square is equals to four x. इस पर चेक कर लेना है, ठीक है। तो कैसे करेंगे? सबसे पहले ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन चाहिए, मान लेते हैं इसे पॉइंट ए। तो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन कैसे मिलेगा? दोनों को साइमल्टेनियसली सॉल्व करके कैसे करेंगे? एक हमारा कर्व क्या है x square is equals to four y, दूसरा कर्व क्या है y square is equals to four x. दोनों को साइमल्टेनियसली सॉल्व करेंगे तो यहाँ से क्या मिलेगा हमें, y is equals to x square by four, इसमें डाल देंगे, ठीक है। दूसरा क्या है, हम्म, यहाँ से हमें मिल रहा है, इसमें डाल देते हैं, y की जगह क्या डालेंगे x square by four is equals to four x. तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा x square minus sixteen x is equals to zero. तो यहाँ से हमें एक्स की वैल्यू क्या मिली जीरो कॉमा फोर। तो दो पॉइंट मिल गया, एक तो ओरिजिन के लिए ज़ीरो आ रहा है, तो ज़ीरो पे क्या होगा, ज़ीरो पे तो साफ साफ दिख ही रहा है, क्या दिख रहा है, परपेंडिकुलर है। चलो अगर नहीं दिख रहा है किसी को तो हम ऐसे ले लेते हैं at point zero comma zero, zero comma zero पे, ठीक है। पहला कर्व हमारे पास क्या, y is equals to tangent का स्लोप निकालते हैं, वाई स्क्वायर क्या है फोर एक्स है, तो यहाँ से क्या होगा two y into d y by d x क्या होगा फोर होगा। तो यहाँ से d y by d x क्या होगा, d y by d x हो जाएगा हमारा फोर बाई टू वाई, तो टू बाई वाई, ठीक है। अब यहाँ पे साफ साफ है कि अगर मैं d y by d x पर जीरो कॉमा जीरो पर टेंजेंट ड्रॉ करूँ तो ये d y by d x positive infinity हो जाएगा। इसका मतलब क्या होगा, वर्टिकल टेंजेंट होगा, वर्टिकल टेंजेंट होगा। मतलब ये जो कर्व है ना y square is equals to four x, इस पे ओरिजिन पर वर्टिकल टेंजेंट होगा। तो ओरिजिन पर वर्टिकल टेंजेंट क्या होता है, खुद ही वाई एक्सिस होता है। इसका मतलब कि इस कर्व पे जो ओरिजिन पे टेंजेंट बनेगा वो खुद वाई एक्सिस बन जाएगा। अब अगर इस कर्व पे निकालोगे ना ओरिजिन पे टेंजेंट, तो वो क्या होगा, उसका स्लोप क्या होगा, टेंजेंट का जीरो होगा, स्लोप जीरो होगा, ओरिजिन पे टेंजेंट का स्लोप जीरो, तो फिर एक्स एक्सिस बन गया। तो ये तो मिल रहा है इस पे 90 डिग्री। अब आते हैं हम लोग एट पॉइंट किस पर आते हैं हम लोग, पॉइंट आते हैं इस पे, क्या बोलते हैं, दूसरा पॉइंट क्या है, फोर। अच्छा ये तो x का वैल्यू मिला है ना फोर, तो y का वैल्यू निकालने के लिए किसी में डाल दो, x की जगह फोर डाल दो, ठीक है। तो y की जगह क्या होगा, एक पे तो नहीं मिला हमें, एक पे तो 90 डिग्री मिल गया। दूसरा कर्व क्या हमारे पास, दूसरा कर्व जो है वो है x square is equals to four y. कोई एक पहले पॉइंट उठाया फोर वाई, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो क्या हो जाएगा, two x is equals to four d y by d x. अच्छा पहले हम लोग पॉइंट निकालें ना, तो x का वैल्यू फोर डालते हैं तो y का वैल्यू यहाँ से क्या मिलेगा, x की जगह यहाँ फोर डाल दो तो y क्या मिलेगा, प्लस माइनस फोर, तो माइनस फोर तो होगा नहीं, तो y is equals to four. तो ये पॉइंट क्या मिल गया हमें, फोर कॉमा फोर, ठीक है, ये पॉइंट क्या मिल गया, फोर कॉमा फोर। तो पहला कर्व उठाया, यहाँ से हमने क्या बोला, d y by d x का वैल्यू क्या होगा, एक्स बाई टू। तो यहाँ से हमें d y by d x four comma four पे निकाल लें, फोर कॉमा फोर पे निकालें तो क्या मिल रहा हमें, टू। दूसरा कर्व क्या हमारे पास, x square is equals to four y, y square is equals to four x, y square is equals to four x. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, two y into d y by d x is equals to four. तो यहाँ से d y by d x क्या मिल जाएगा, d y by d x four by two y, तो क्या मिलेगा, टू बाई वाई, और वाई क्या हमारा टू बाई वाई की जगह फोर, तो ये हो गया वन बाई टू। तो एक पॉइंट पे टेंजेंट का स्लोप आया टू, दूसरे पॉइंट पे एक कर्व पे टेंजेंट का स्लोप आया टू, दूसरे कर्व पे टेंजेंट का स्लोप आया क्या, वन अपॉइंट टू। तो हम लोग मान लेते हैं let theta be the angle, be the angle between the curve, between the curve. तो थीटा क्या होगा, मान लो इसको हमने एम वन मान लिया, इसको हमने एम टू मान लिया, तो थीटा क्या होगा, टेन इनवर्स मॉड क्या लेते हैं हम लोग, एक्यूट एंगल लेते हैं, M one minus M two upon one plus M one M two, यही लेते हैं ना। तो थीटा क्या होगा, टेन इनवर्स एम वन क्या हमारे पास, two minus one upon two upon one plus two into one upon two, ये क्या हो जाएगा, tan inverse four by four three by two और अपॉन टू, तो ये हो जाएगा। तो ये क्या मिल गया, tan inverse three by four, ठीक है। ऑर्थोगोनल नहीं मिला, एक पॉइंट पे तो ऑर्थोगोनल मिल गया, दूसरे पॉइंट पे ऑर्थोगोनल नहीं मिला। इसका क्या मतलब है कि find the angle between the curve. तो हमने तो ए पॉइंट जीरो पॉइंट ओरिजिन पे क्या निकल गया यहाँ पे हमारा, theta is equals to pi by two, और ए पॉइंट पे एंगल क्या मिला, theta is equals to tan inverse क्या मिला, थ्री बाई फोर।
three by four. यहाँ पे ए पॉइंट पे क्या मिला, theta is equals to tan inverse three by four मिल गया ना। मतलब ये जो टेंजेंट बनेगा, एक यहाँ पे एक टेंजेंट, एक यहाँ पे टेंजेंट, इसके बीच का एंगल क्या होगा, tan inverse three by four, और एक के बीच का एंगल आ रहा है पाई बाई टू। तो ये कर्व क्या ऑर्थोगोनल हुआ? बिल्कुल नहीं हुआ। अगर ऑर्थोगोनल के लिए कंडीशन क्या चाहिए था कि दोनों पॉइंट पे ऑर्थोगोनल होना चाहिए, मतलब दोनों पॉइंट पे टेंजेंट क्या होना चाहिए, परपेंडिकुलर होना चाहिए। बट एक पॉइंट पर तो हो रहा है, एक पॉइंट पे नहीं हो रहा है, तो curve are not not orthogonal. ये दोनों कर्व क्या होगा, ऑर्थोगोनल नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट जो टॉपिक है बच्चों हमारा वो है shortest distance between two curve. दो कर्व के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, दो कर्व के बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगा ये देखना है। Shortest distance between two non intersecting non intersecting differentiable curve is always along their common normal where when wherever defined. कहने का मतलब है कि सबसे पहली बात कि अगर दो कर्व के बीच का तुम शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालोगे तो वो दोनों कर्व इंटरसेक्टिंग नहीं होना चाहिए। अगर इंटरसेक्टिंग कर्व है तो फिर शॉर्टेस्ट डिस्टेंस तो जीरो हो जाएगा, तो, तो पूछने की जरूरत ही नहीं है फिर। मतलब कि दोनों कर्व अगर डिफरेंशिएबल है, दोनों कर्व डिफरेंशिएबल है, तो इन दोनों के बीच का जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा वो एक ऐसा लाइन होगा जो दोनों कर्व पे नॉर्मल हो। ये सी वन पे भी नॉर्मल हो, सी टू पे भी नॉर्मल हो। तो ए और बी, ये जो पॉइंट ए और पॉइंट बी है, ये जो ए बी डिस्टेंस है यही शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा between the curve C one and C two. समझ में आ रही है ना बात? अब आते हैं इस पे क्वेश्चन करते हैं। क्या बोला है, find the shortest distance between the line this and this curve. अब बोला है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालो, तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालने के लिए इसका मतलब ये दोनों कर्व नॉन इंटरसेक्टिंग है, मतलब कुछ ऐसा सिनेरियो होगा। देखो, एक तो हमारा, एक तो पैराबोला है, एक तो स्ट्रेट लाइन है। मतलब कि ऐसा कुछ होगा कि ये पैराबोला ऐसे जा रहा होगा और ये लाइन ऐसे आ रहा होगा, मतलब ये लाइन हमारा क्या हो जाएगा, y is equals to x minus two, और ये पैराबोला क्या हो जाएगा, y is equals to x square plus three x plus two. तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगा, दोनों पे जो कॉमन नॉर्मल हो, ये लाइन अगर दोनों पे नॉर्मल है, ये जो लाइन है ना अगर दोनों पे नॉर्मल है और ये पैराबोला को P पॉइंट पर कट करती है और इस लाइन को Q पॉइंट पर कट करती है, तो ये जो PQ है यही हमारा शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा, ये जो PQ है। अब कैसे निकालेंगे, ये मान लेते हैं कि हम लोगों ने मान लिया लेट, हमने मान लिया कि लेट हमने बोला P x one comma y one be a point, be a point closest to line, to the line y is equals to x minus two. हमने एक पॉइंट P मान लिया जो इस लाइन के बिल्कुल क्लोज है, बिल्कुल पास में, ठीक है। तो अब कैसे निकालेंगे ये सोचो। सबसे पहले मान लेते हैं कि ये तो कॉमन नॉर्मल है ना दोनों पे, तो P पॉइंट पर हम लोग सबसे पहले टेंजेंट का स्लोप, P पॉइंट को हमने क्या मान लिया x one comma y one, तो P पॉइंट पे पहले टेंजेंट का स्लोप निकालते हैं। तो P पॉइंट पे टेंजेंट का स्लोप कैसे मिलेगा, इस कर्व को डिफ्रेंशिएट करके। तो कर्व क्या हमारा x square plus three x plus two, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो d y by d x क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हें टू एक्स प्लस थ्री। तो यहाँ से क्या होगा, d y by d x at x one y one, इस पॉइंट पर d y by d x क्या हो जाएगा, two x one plus three, ये हो जाएगा। तो d y by d x at x one y one, x one y one पे स्लोप ऑफ द लाइन, ठीक है, एक्स वन वाई वन पे, ठीक है, d y by d x क्या आ रहा है two x one plus three, इसका क्या आ रहा है two x plus one three, और इस लाइन का स्लोप क्या है। अच्छा बच्चे, इस पॉइंट पे जो टेंजेंट है, ये जो पॉइंट पे टेंजेंट है, ये तो इस लाइन के पैरेलल है ना, इस लाइन के पैरेलल है तो स्लोप तो सेम होगा। तो स्लोप सेम होगा तो d y by d x at x one y one किसके इक्वल हो जाएगा, इस लाइन का स्लोप क्या है, वन है, तो ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। इस पॉइंट पे यहाँ से क्या हो जाएगा, two x one plus three is equals to one, तो यहाँ से हमें क्या मिला, एक्स वन क्या वैल्यू मिला माइनस वन। अब इस एक्स वन का वैल्यू क्या करो, इस कर्व में डाल दो तो वाई वन मिल जाएगा, माइनस वन डालोगे तो क्या होगा, minus three plus one minus two plus two zero, तो वाई वन क्या मिल जाएगा हमें, zero, y one is equals to zero. तो ये जो हमारा पी पॉइंट है इसका कोऑर्डिनेट क्या मिल गया, पी पॉइंट का कोऑर्डिनेट हमें मिल गया माइनस वन कॉमा ज़ीरो। अब ये जो माइनस वन कॉमा ज़ीरो जो पॉइंट है ये इस लाइन से सबसे क्लोजेस्ट है, ठीक है, इस लाइन से सबसे क्लोजेस्ट है, तो कोई बात नहीं, अब पी क्यू ही तो हमें चाहिए, तो पी पॉइंट का डिस्टेंस निकालो इस लाइन से, तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होगा, पॉइंट का डिस्टेंस कैसे निकालते लाइन से, लाइन क्या हमारे पास, लाइन हमारे पास y is equals to x minus two, d क्या होगा, मॉड पॉइंट क्या हमारे पास, पॉइंट है हमारे पास एक मिनट, पॉइंट हमारे पास है माइनस वन, तो एक्स की जगह इसको ऐसे लिख लो, x minus one minus two is equals to zero. तो एक्स की जगह क्या डालेंगे, एक्स की जगह माइनस वन डालेंगे, तो माइनस वन डाला, माइनस वाई की जगह क्या डालेंगे, zero into minus two upon root under one square plus one square, ऐसे ही तो निकालते हैं, तो क्या हो जाएगा थ्री बाई रूट टू, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है ना। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर टू में। क्वेश्चन नंबर टू हम लोग में क्या बोला है, क्वेश्चन नंबर टू देख लो। चलो इसको नेक्स्ट वीडियो में करते हैं।